पॉपिट के अंदर उसके ओनर का स्टोल मार्क जरूर होगा लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं होता अब आगे एपिसोड वन पॉटी की शिरुवात में हमें मिस फेंग केंगर को दिखाया जाता है जहां वाज जियाओ यान पर गुस्सा हो रही थी क्योंकि जियाओ यान की वज़ एससे कवर वाली के मास्टर बॉलता है तुमने बिल्कुल सही कहा इनमें से किसी भी ट्रीप टिलिपोडेशनन से गुजरने के बाद कोई कहां पर पहुचेगी किसी को नहीं पता जिसकी वजह से किसको कौन सा ट्रेजर मिलेगा यह भी कोई पक्का नहीं है और अगर तुमने मुझे करने की कोशिष की तो मुझे मत करना कि आयसेवर वैली के लोगों ने तुम्हें इंजय इंजेट कर दिया इसके बाद वह इक ट्ट्रीपोटेशन फार्मेशन के अंदर चला जाता है तो उसके साथ मौधूद लोग भी उस चलिपोटेशन फोर्मेशन के अंदर चले जाते है जहां जीयां अभी भी ट्टीशन फर्मेशन के बाहर खड़ा था और सोच रहा था मुझे किसे ट्टीशन फर्मेशन में के अंदर जाना चाहिए तो जीयां बोलती है डूँऑ इस बार मुझे स्मय हर्प्स के स्मेल आ है तो जियान बोलती है नहीं नहीं मैंने तो बस ऐसे ही गैस किया जिस पर जियावयान हैरान हो जाता है क्योंकि वह सभी लोग उस फॉर्मेशन के अंदर जा चुके थे इसके बाद हमें सभी लोगों को एक जगह पर दिखाया जाता है जहां पर वह सभी लोग एक ऐसी जगह पर आचुके थे जहां काफी सारे medical herbs थे जिसको देखकर ancient dragon bear काफी हैरान हो जाता है और बोलता है इतने सारे medical herbs तो मेरे 10,000 mountain range के अंदर भी नहीं है तभी जियान भी उस जगह को देखकर काफी खुश हो गई थी और आसपास मौजूद medical herbs को लेकर खाने लगती है तो जियान उसे बोलता है medical herbs को खाने के चक्कर में भूलना मत कि हमारा असली टार्गेट baby soul fruit है तो जियान बोलती है baby soul fruit इस direction में है जिस पर जियान बोलता है क्या तुम शौर हो या फिर से गैस कर रही हो तभी जियान को वहां पर थोड़ा अजीब महसूस होता है और आसपास की चीजों को देखने लगता है जहां उसे पता लगता है कि उसके आसपास कोई भी आनिमल नहीं है और ना ही इन सभी medical herbs को प्रोडेक्ट करने के लिए यहां पर कोई गार्ड है और तभी जियान एक डिरेक्शन में जाने लगती है तो जियाओ यान उसे जाने से रोकने लगता है पर हम लोग देखते हैं अचानक से इनेरजी ग्लो करने लगती है और जब जियाओ यान लिटल फैरी डॉक्टर और बाहर आओ कौन कर रहा है यह सब आखिर तुमेरे फ्रेंड्स को कहां लेकर जा रहे हो और तभी जियाओ यान किसी चीज को देखकर हुश हो जाता है और बोलता है क्या यह बेबी सोल फ्रूट है लेकिन वहाँ पर एक दो नहीं काफी सारे बेबी सोल फ्रूट होते हैं जि तुम मुझे यहां पर फसानी की कोशिश कर रहे हो मुझे यकीन है इन सभी बेबी सोल फ्रूट में से कोई एक तो असली तो होगा ही तभी जियाओ यान देखता है एक बेबी सोल फ्रूट अलग डिरेक्शन में भाग रहा था तो जियाओ यान समझ जाता है वही असली बे पर तभी 3000 बर्निंग फ्लेम अपनी पावर को इंक्रीज कर देती है और जियाओयान सोचता है मैं अभी अभी लिटल फेरी डॉक्टर, मास्टर दियान हुआ जूंजे और बाकी सभी को ढून क्यों नहीं पाया और उसे एक बार फिर से कुछ गरबर महसूस होता है और तभी ह सोल फूर्ट, इविल तरीके से स्माइल कर रहा होता है और जब जियाओयान सोमाहता है थे हिसंट गिर फिर में यहाँ खता है इसकी abilities तो सच में काफी extraordinary है और तभी उसे वहाँ पर कोई आवाज सुनाई देता है और जब वह पीछे देखता है तो पता है कि लिटल फैरी डॉक्टर Master Tiyan Vajun Jay, Ancient Dragon Bear और Ziyan Baby Soul Fruit की पावर की वजह से उस लावा के अंदर जाने वाले थे तो Ziyan उन सब को आवाज लगा कर रोकने की कोशिश करता है पर जब वह सब नहीं रुकते तो Ziyan अपनी 3000 Burning Claim का यूज करते हुए काफी सारे हाथ को create करके उन सभी को पीछे कर देता है तभी वह सभी लोग भी होश में आ जाते हैं जहां वह सभी लोग भी इसको देखकर काफी हैरान हो गए थे और Ziyan गुसे में उस लावा के बीच में मौजूद पेड के अंदर से असली Baby Soul Fruit को लेने के लिए जाने लगती है तो Ziyan उसे रोकते हुए बोलता है रुको अभी वहाँ पर मत जाओ मुझे यकीन है जरूर उसे कोई Beast प्रोटक्ट कर रहा होगा और तभी उस लावा के अंदर से एक Magical Beast बहाँ निकल के आता है जिसको देखकर Master Tiyan हुआ जूंजे काफी हैरान हो चुके थे और बोलते हैं यह तो Ancient Heavenly Dragon Beast है यह तो पूरे वर्ल्ड में बहुत पहले ही गायब हो चुका था फिर आखिर यह यहाँ पर क्या गर रहा है दोसी तरफ हम लोग उस Beast को देखते हैं जो कि इन सभी के उपर अटाक करने के लिए बिल्कुल तयार होता है और तभी जी यान अपनी एनरजी को रिलीस करती है जिससे उसके पीछे Ancient Taiju Dragon की Spiritual Body बन जाती है और जी यान उस Beast को काफी Badass तरीके से देखते हुए बोलती है मेरे सामने जुक जाओ जहां जैसे ही वह Magical Beast जी यान की Ancient Taiju Dragon की Body को देखता है वत्तुरं डर के मारे उस लावा के अंदर भाग जाता है और फिर जी यान जी यान से बोलती है जी यान जाओ जाकर उस Baby Soul Fruit को ले लो अब तुम्हारे रास्ते में कोई भी Magical Beast नहीं आएगा जहां जी यान बोल रहा था जी यान तुम तो सच में काफी Powerful हो तुमने तो मेरे इस काम को काफी आसान कर दिया जिसके बाद जी यान उस पेड के पास जाकर उसमें से Baby Soul Fruit को ले लेता है और खुशो कर बोलता है Finally अब Master की Soul पूरी दरह से Recover हो जाएगी और तभी वा Magical Beast बाहर आकर रोने जैसी शकल बना लेता है जिसको दे एक जी यान बोलती है जियाओ यान तुमने तो उस Baby Soul Fruit को ले लिया जिसको इस Beast ने साल उसे प्रोटेक्ट किया था तो क्या हमें इसको बदले में कुछ नहीं देना चाहिए तो जीयाओ यान बोलता है हाँ बिलकुल क्यों नहीं इसके बाद वह 7th Grade के Emperor पिल को इस Magical Beast को दे देता है और बोलता है ये पिल काफी जादा पाफुल है इसको तुम अपनी बोडी को train करने के लिए यूज कर सकते हो शात में हो सकता है ये तुम्हारी बोडी भी एक Human Body में Transform कर दे जिसमर वह Magical Beast पे काफी खुश हो गया था इसके बाद सभी लोग वहाँ से जाने लगते हैं तो Little Fairy Doctor बोलती है जियाओयान अब जब कि तुम्हें Baby Soul Fruit मिल चुका है तो अब तुम क्या करने वाले हो तो जियाओयान बोलता है अब जब कि हमें Baby Soul Fruit मिल ही चुका है तो हम लोग इस Treasure Hall से तो बाहर ऐसे ही खाली हात नहीं जा सकते मैं भी इस Ancient Ruins को थोड़ा Explore करना चाहता हूँ तभी Master Tiyan हुआ जुझे उस लावा में एक Body को देखकर बोलते हैं इस Person को तो मैंने Teleportation Formation के बाहर देखा था जहाँ पर या हमसे पहले ही किसी और Teleportation Formation में Enter कर चुका था लेकिन इसकी Body यहाँ पर पड़ी हुई है इसका मतलब कि सभी Teleportation Formation एक दूसरे से कहीं न कहीं जुड़े हुए हैं तो Ziyan बोलता है तब तो हमें और Alert रहना होगा क्योंकि हमारे Enemies भी इस जगह पर आ सकते हैं और तभी हम लोग Ziyan को देखते हैं जो कि एक Direction में काफी God से देख रही थी तो Ziyan जीयान से पूछता है Ziyan यह तुम क्या गर रही हो तो Ziyan बोलती है मुझे इस Direction से ऐसा फील हो रहा है जैसे कि मुझे कोई बुला रहा है और यह जो भी चीज है मुझे मेरी Blood Line से Connected फील हो रही है और तभी हमें दूसरी दरफ मिस Fengkinger और उसके Brother को दिखाया जाता है जहां मिस Fengkinger के Brother को कुछ फील होता है तो मिस Fengkinger अपने Brother से पूछती है Brother Feng Juwan क्या हुआ? जिस पर Feng Juwan बोलता है मुझे अचानक से कुछ फील हो रहा है मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे यहां पर कोई हमारे Ancient Phoenix Blood Line से हमें बुला रहा है और फिर हमें Ziyan को दिखाया जाता है जहां वह सभी को लेकर एक Mountain के पास आ चुकी थी और बोल रही थी यहां पर कोई ऐसी चीज है जो मुझे बुला रहा है तो मास्टर टियान वा जुझे बोलते हैं यहां पर तो आसपास कुछ भी नहीं है तो फिर आकर तुम्हें यहां से कौन बुला रहा है तो Ziyan बोलती है मैं गलत नहीं हूँ मुझे यहीं से किसी के बुलाने की फीलिंग आ रही है और फिर अपनी थोड़ी सी पावर को यूज करके उस मांटन को टच करती है और बोलती है यहां तो स्पिरिचल बीस्ट बारियर है जो कि मेरे एंशिन वॉइड ड्रागन क्लैन की किसी एंसिस्टर ने मढ़ने से पहले बनाया था और हम लोग देखते हैं जैसे ही जीयान अपनी पावर को यूज करती है वहाँ उसके चारों तरफ एंशिन ताई जू ड्रागन की स्पिरिचल बॉड़ी आ जाती है जिसके साथ ही जीयान काफी सैट हो जाती है लेकिन तभी जीयान किसी चीज को स्मेल करती है और बोलती है या तो एक बर्ड की स्मेल है जिस पर लिटल फैरी डॉक्टर और एंशिन ड्रागन बियर बोलते हैं कहीं तुम किसी और के ग्रेव पर तो रो नहीं रही होना तो जीयान बोलती है इंपॉसिबल के वर मेरे क्राइन की ब्लड लाइनी इस तरह के बीस्ट पारियर को बना सकती है इसके बाद जीयान अपनी थोड़ी सी ब्लड को स्माउंटन के उपर गिराती है जिससे वहाँ पर एक पोर्टल ओपन होता है और जीयान उसके अंदर चली जाती है जहां जीयान जीयान को पकड़ने के चकर में खुद भी उस पोर्टल के अंदर चला जाता है और फिर एंशन ड्रागन भी लिटल फैरी डॉक्टर और मास्टर तियान वाजूंजे अभी उस पोर्टल के अंदर चले जाते हैं जहां उस्पोर्टल की दूसरी तरफ उन्हें एंशिंट हेवन, डीमिन फीनिक्स और एंशिंट वॉइड ड्रागन के स्टाच्यूज दिखाई देते हैं जिसे देखकर लिटल फेरी डॉक्टर बोलती है इवन कि यह सभी 10,000 साल पहले ही मर चुके हैं लेकिन फिर भी इनको यहां पर फील किया जा सकता है और तभी जियान यहां पर मौझूद एक काफी बड़े पेड़ के उपर इशारा करते हुए बोलती है मुझे वहां से अपने क्लान के ब्लड लाइन की आवाज और भी जोरो से आ रही है और वहां पर जो भी चीज मौझूद है वह मेरे क्लान के लिए काफी जादा इंपॉर्टन है और मुझे उसे किसी भी कीमत पर लेना होगा इसके बाद वह अपने विंग को उपन कर लेती है और उसके पास चली जाती है जहां जियाओ यान उसे रोकने की कोशिश करता है मगर वह काफी तेजी से उस बड़े से पेड़ के पास चरी जाती है और फिर जब बाकी सबी लोग उस पेड़ के उपर जाते हैं तो ancient dragon bear वहाँ पर मौझूद fruit को देखकर हैरान हो जाता है और बोलता है यह तो dragon और phoenix का origin fruit है और फिर जियान बोलती है जब से मेरा ancient dragon void clan बना है तब से लेकर अब तक यह origin fruit केवल 5 बार ही अपियर हुआ है इस fruit के ग्रो होने का बहुत ही जादा rare chance होता है येवन कि इसके पूरे life force को absorb करना किसी के लिए काफी जादा dangerous होता है पर अगर इसे heaven demon phoenix tribe या ancient void dragon tribe की किसी बन्दे ने absorb कर लिया तो उसकी power काफी जादा बढ़ जाती है और उसकी bloodline एकदम से pure हो जाती है जिसको जानकर सभी काफी हैरान होते हैं और जियावयान बोलता है अगर यह fruit heaven demon phoenix tribe और ancient void dragon tribe का origin fruit है तो इसका मतलब कि miss fengkinger और उसका brother feng juan में इसको sense कर सकता है और वस सभी लोग यहाँ पर आ सकते हैं तो master tiyan va junjay बोलते हैं अगर ऐसी बात है तो हमें जल्दी से इस fruit को छुपाना होगा और सभी को जस बात का डर था वही हो जाता है यहाँ पर miss fengkinger और उसका brother feng juan अल्री पहुच चुका था जहाँ feng juan बोलता है इसमें कोई आश्चरी की बात नहीं कि मुझे यहाँ पर अपनी bloodline महसूस हो रही थी तो चलो अब जल्दी से मुझे वा heaven demon phoenix और ancient void dragon origin fruit दे दो मास्टर त्यान वा जूंचे बोलते हैं लगता है तुम जाकते हुए इस अपने देख रहे हो अगर तुम्हारे अंदर इतनी ताकत है तो तुम इसको लेने की कोशिश कर सकते हो और तभी वहाँ पर wind lightning pavilion का problematic हो सकता है जहां दूसरी तरफ जियान बोल रही थी अगर origin fruit heaven demon phoenix tribe को मिल गया तो वह लोग supreme beast में evolve कर जाएंगे और उनकी power काफी जादा बढ़ जाएगी जिनकी सामने मेरा ancient void dragon clan पे कुछ नहीं कर पाएगा जोकि बिलकुल भी अच्छा नहीं होगा तो ancient dragon beer बोलता है master अब चिंता ना करो अगर इन सभी को इस fruit को लेना है तो सबसे पहले मुझसे fight करना होगा और फिर वह अपने energy को release करते हुए ancient dragon beer की body में transform हो जाता है जिसको देखकर tiger beast बोलता है तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम wind lightning pavilion को रोकने की कोशिश करो आज मैं तुमें अच्छा दिखाऊंगा इसके बाद उन दोनों की बीच fight की starting हो जाती है और फिर हमें master टियान हुआ जूंचे को दिखाया जाता है जहां वह वूल्फ बीस्ट से fight कर रहे थे और लिटल फैरी डॉक्टर विंड लाइटनिंग पविलियन के master के साथ fight कर रही थी जहां दूसरी दरफ मिस फेंग किंगर से बोलता है तुम्हें पता है न क्या करना है मिस फेंग किंगर बोलती है हाँ ब्रदर मुझे पता है इसके बाद वह origin fruit की और जाने लगती है तो जियाओ यान उसे रुकने के लिए बोलता है पर तभी हम लोग देखते हैं फेंग जुआन अपनी एनरज को छिपा रहा था और इसी के साथ एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है